आज हम आपको लेकर चल रहे हैं गोस्वामी गनेश्टत्ता SD College, Sector 32C, Chandigarh, जो की Punjab University Chandigarh के साथ affiliated है, a college, a premium multi-faculty post-graduate co-educational institution, इसको नैक के द्वारा A plus grade दिया गया है, बहुत सारी खासियत हैं इस college की, ये college अपनी excellence के लिए जाना जाता है, Rare Distinctions is college की, bestowed with the status of A college with the potential for excellence by the UGC New Delhi, selected under FIST Programme Scheme by DST Government of India, ranked 99th in All India, ranking 2019 by NIRF, MHRD Government of India, selected under STAR College Scheme by DBT Government of India, Sanctioned Deen, Dyal, Upadhyay, Knowledge Acquisition and Upgradation of Skilled Human Abilities and Livelihood, Kaushal, Kendra, status by UGC to run B vocational courses, ranked 10th in BCA, 19th in Commerce, 21st in Science, 22nd in BBN, 33rd in Arts, in the best college of India at all India level in the survey conducted by India Today MRDA 2019, CityWise College ranked 1st in Commerce and Science and 2nd in Arts, इस college में PhD programs, MSC programs, MA programs, Master of Commerce, M.Com, Entrepreneurship and Family Business, PG Diploma programs, Bachelor of Arts, B.Com General, B.B.A., B.C.A., B.A.C. Honors, Biotechnology, B.A.C. Honors, Bioinformatics, B.A.C. Non-Medical, B.A.C. Medical और B. Vocational programs है, यहां पर Diploma in Medical Lab Technology भी उपलवद है, इस college में सिरफ पंजाब से ही नहीं, हर्याना और हिमाचल से भी students पढ़ने के लिए आते हैं, यहां तक कि foreign countries से भी यहां विद्यार्थी पढ़ने के लिए आते हैं, करोना महारी के दौरान इस college ने online classes भी ली और विद्यार्थियों के सा संपर्ग रखा, हमारे पंजाब प्लस की टीम ने यहां के प्रिंसिपल डॉक्टर बल्राज थापर से बातचीत की, दर्श्पु पंजाब qula channel में आपका स्वागता है, आज हम आए हैं बिद्या की दानी, वो संस्था जो पिछले लंबे समय से चंदिगर में अपनी स्वाइन दे रही हैं, दाख साफ लगए है। थैंक यू। ताट साब जिस तरीके से ये संस्था केवल पंजाब को ही नहीं बलके ह्रेयना हमाचल की बात कर लें। दूर-दूर से बच्चे जो है एस भी कॉलिज में आते हैं और इसको प्रफिक करते हैं। हैं क्या कहना जाएंगे। हमारे कॉलेज को 48 years हो गए हैं, 48 years में हमने जो results दिये हैं और जो हमारी accomplishment हैं, उसके basis के ऊपर बचे यहां पर आते हैं, हमारा कॉलेज जो है, यह accredited A plus है by NAC and by UGC, it is a college with potential for excellence and it has been listed in the NRIF ranking also. Sir, यहां तक हम बात करें, यह जो college है के उर्विद्या का दाल ही नहीं, इसके साथ साथ का दल्डल activities, games की बात कर लें, सबसे बड़ी बात करेक्टर बिल्ड़ की जो बच्चा इस भी school college का पढ़ा होता है, तो उसको लोग prefer करते हैं, अगर बच्चे यहां से पढ़कर जाती है तो एक value से लेकर दखते हैं, क्या करते हैं? हमारा college सनाथमिस्ट value पर अधारत है, और जो सनाथमिस्ट हमारी values हैं, हम बच्चों को इंपार्ट करते हैं, character building करते हैं, यह इस तरफ हम academic results ही नहीं लेकर आते हैं, हमारी extra curricular activities भी उतनी ही strong है, cultural activities में पिछले 6 सालों से हम लगात पंजार उनियस्टी की trophy जीत रहे हैं, और हमारा sports में भी बहुत rank है, we are always in the center stage of the sports. सरre हम बात करें, यह कावले चवर्णों का संजा है, चाय हम हिंदू की बात कर लें, सिक की बात कर लें, साइस की बात कर लें, चारों community यहाँ पड़ती हैं और चारों community का ही यहाँ पर respect किया जाता है और उनको उसी डंप के साथ values में लेया जाता है. यह हम चार क्मुनिटी को नहीं किया सकते हम तो टोटली सेकुलर इंस्टिजूशन है तो कोई भी रिलिजिन हमारे पास आजाए हम उसको वेलकम करते हैं हमारे पास सिरफ चार क्मुनिटी के हिंदू से खेसाही नहीं है आपर सरी क्मिनिटी के लोग यहां पर आते हैं को को साथ में इस तरीके से आप अपने टीचर्स को काउंसल करते हैं कि हमने को ज़ता का दानः ही नहीं देना जो बच्चे हैं जो बच्चे हैं प्रफेशनल स्काड़ीज में इन्फने जाकर जोबस जाना है वो बाहर जाना है तो आप उनको जैसे गाइड करते हैं अपने स्टाफ को उनके साफ कॉंसलिंग करते हैं कि हमने इनको वो वैल्यूस देनी हैं को वो बॉड़ीलंगी है इसके साथ उनका एक ऐसा attitude हो कि हर जगह पर जाकर ही वो किंग रहे हैं हम बच्चों को right from the beginning हम counseling करते हैं हमारा department है psychology department वो बच्चों की counseling करता है बाकि सारे teachers जो हमारी faculty बहुत अच्छी है ये बच्चों को values class में भी देते हैं और class में भी उनको ये कहते हैं कि विलकुल ethical mark पे आपको चलना है morality के मार्क पे आपको चलना है और कोई गलत काम जिन्दगी में नहीं करें कि सर्क कोवर्ट 90 के एपीड़न के बहुत ज़्यादा जो है टेंशन में आ गया था सारा हिंदोस्तान वर्ड लेकिन ये जो संस्ता है जिसमें आप लोग पहले ही online classes की की बात कर ले smart classrooms की बात कर ले और नहीं नहीं studies की बात कर ले online studies की तो ये college पहले ही इन चीजों के लिए परिफाक था तो क्या कहना चाहिए कि वह यहीं वज़ा है कि इस college में उस period के दरान भी जादा students का loss नहीं हो हमारे पास TCS है Tata Consultancy Services और college is totally automated जो ही lockdown शुरू हुआ हमारी online classes शुरू होगी ये platform बहुत ही कम colleges के पास होगा और ये platform TCS LX module हमारे पास already available था और हमारे teachers को कोई problem नहीं आई हमारे बच्चों को कोई problem नहीं आई क्योंकि सारे students उस TCS से familiar हैं उनको role number अपनी attendance हो गएरा सारा TCS पे देखने की यादत थी और इसलिए हमारी जो online classes हैं बहुत successful ही चल दिए है सर अगर हम creativity बात करें creativity बात करें तो हर साल कोई नहीं चीज़ जो है इस calls में नहीं courses नहीं नहीं अचानियों को यह quality शूरा है क्या करना जाएंगे इस बार कि आपने कोई नहीं जोज़ जो है इसमें क्या आड़ करेंगे इस बार हमने हमें B-Walk in Mass Communication और B-Walk in Laboratory और M-Walk in Fashion Design यह हम skill-based courses एड़ कर रहे हैं इस साल हमें UGC से sanction हो गए हैं next year से यह यहां classes शुरू हो जाए है प्रिंसिपल साथ जिस तरिके से हम देख रहे हैं कि अभी तीन बजने का टाइम साने तीन बजने का टाइम है और जब हम आपके lectures के साथ देख रहे थे हमकी body language school देख रहे थे तो क्या कारन है क्या नर्जी का source क्या है कि यह से आप तीन बजने का साड़े तीन बजने का टाइम है आप ही कुरी flow में है और आपका स्टाफ भी कुरी flow में है क्या कारन है यह हमारी dedication and devotion towards the institution है हमारे सारा staff college के प्रती बहुत dedicated है वो यह believe करते हैं कि अगर institution है तो individual है अगर institution के नाम से हम जाने जाते हैं अगर हमारी institution rise करेगी तो हम rise करेगी सर आपका बहुत बहुत दन्यवाद आप हमें हमेश्या अपिजाप्रस को समझ देते हैं और एक ऐसी institution जिसको हम जब कवर भी करते हैं तो इतने reviews आते हैं चैनल को इतने reviews मेलते हैं क्योंकि आपका alumni बहुत स्टॉंग है बहुत लंबे सामय से आप स्वाएं कर रहे हैं आप जो चोटा सा बुटा लगा थास जांदर पेड़ खरूबदार भी रखकी इस वाइं दे रहा हैं आपके समें आयोग दंपार है क्या कहिए पछले पांथ दश्कों से इस कॉलेज ने अलगलग शेप्रों में बड़ी अपनी भूमिका निभाई है हमारा ये कॉलेज आर्ट कॉलेज दे शुरू हुआ था जो आज की देख में ये मल्टी डिसिप्लिली कॉलेज बनिया है और आज हम अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम से लेके पीछ दी प्रोग्राम तक हर करां के कॉर्सिस को आफर कर रहे हैं यहां पे जो करीब अच्चे हैं उनकी साहिता के लि यह लगता है कि कॉलेज से किसी तरह की मदद की जुरूरत है कॉलेज उसमें कभी पीछे खटा लेंगे तो बहुत ही बड़े तरी किसे हैं जो कोई सिक्षा कोई निक्सान है कॉलेज ने दोजार चौदा में ही आई सीटी बेस्ट प्लेट फॉर्म बना लिया था उस प्ले रादर बहुत सारे संस्थाओं को दिखते आई कि किस तरह से हमने ऑनलाइन टीचिंग को अपने बच्चों तक परचाना है पर हमारा क्योंकि पहले से ही यह सिस्टम बना हुआ था हमने बहुत जल्दी से बच्चों के तरह अपने कंटेंट को भेजना बच्चों को पढ़ लिए यह तो हम यह गरफ से कह सकते हैं कि यह कॉलेज नॉर्थन डीजन में घपने हमें को आगे हैं था यह को इन है उन्हां पनी नहीं है हमेशा यह चलने वाला है और कोई नहीं नहीं चीज जैसे इस साल हुआ अपने नहीं कोर्स इंटर्डूस किया है अब मास्मुज अ बच्चों को क्या करने चाहें? हम अपार्ट फर्म पंजाब उनिवस्टी के कोर्स से हमारा डिपार्टमेंट जो है वो सिलिबस से हटके भी हम बहुत सारा सुसाइटी की तरफ बच्चों को ट्रेनिंग देते हैं डॉकुमेंटरी बनाते हैं जैसे की गवर्मेंट ऑफ इंडिया ने इनिशेटिफ शुरू किया है स्केल डेवलप्मेंट वोकेशनल कोर्स के उपर सो बहुत सारे हमारे ऑलड़ी तीन चार पांच चल रहे हैं वोकेशनल कोर्स सो इस साल हमने भी अपना मीडिया और एंटर्टेंडमेंट में ले कोस के लिए अपलाई किया था और आने वाले सेशन में हम शुरू करें ये भीवाफ कोस मीडिया और एंटर्टेंटमेंट सर हम देख रहे थी साड़े तीन बजे का समय था लेकिन अनरजी लेवल्स आप सभी लेक्टरर्स के भी और प्रिंसिबल के भी पूरे हैं क्या नरजी ऐसी कैसी जिसके साथ आप लोग इतनी ज्यादा मेनत कर रहे हैं और साड़े तीन बजे के तीन पैंटिस हो चुके हैं नौ बजे के आए हुए इस तरीके से आप अपने अपको इस कॉलेज के लिए इस मामद करते हैं यह हमारे का इक नियम हिगा है कि जो हमारे टीचर जैंद आपना मन लगा और जो की इक काम है टीचिंँ के इलावरFL एक की अदिस्टेटीव हैं या बच्छों के काम के लिए या सुसाइटी के काम के लिए जहां जहां contribute कर सकते हैं वो अपना काम regular करते हैं और बच्चों के काम में health करना और उसके लिए वही एक internal energy है और एक passion है टीचिंग का जो की शान तक और देर राग तक भी काम करते हैं सब जो वेस हैं आप लोगों के यहां sd college में पढ़ाने के वो ऐसे हैं कि लोगों को मज़ता है बच्चों को पढ़ने के लिए क्योंकि वोई classes हैं वोई teaching है लोग उपने लग जाते हैं आजकल बच्चे बड़े-बच्चे हैं उनका mindset up मीडिया के कारण बहुत ज्यादा और लेकिन आप लोग उसी तरीके से उनकी वही मर्ज को समझते हैं और उसी तरीके से उसको उसी लिए से पढ़ा रहे हैं यह एक नहीं क्रांती है जो इसके बढ़ने क्या क्या जाए है हमारा मेन जो मोटी वैजी एक teaching के साथ साथ उनको practical exposure भी देते हैं तो हम नहीं नहीं नही जो कि अधिर्टिव में जो करते हैं उनको लैब्स में है या रिलेटिव जो की फील्स हैं उनको practical exposure देते हैं तो एक उनका जो थेवरी में है कि वह इंत्रस्ट बना रहे हैं और वह चीज को बैटर तरीके से से सीख सके तो इसलिए उनका दियान जाता इसमें इंत्रस्ट र झाल